हेलो फ्रेंड कैसे हैं आप सब लोग तो आज हम बनाने जा रहे हैं बचे वे चाबलों का नास्ता और यह देके एकदम सौप सा बनता है बहुत ही तेश्टी लगता है बच्चों से लेके बड़ों को यानि कि बड़ों से लेके बच्चों को सबको पसंद आता है तो इसमें नासर देगी जार नातर पसंग यह दक侌ता कशळा नहीं होना चाहिए नाल्माल होना चाहिए इसके बाद आज बेसं जालने से binding अच्छी आजाएगी साथ ही इसमें डाल रही हूँ हाप कप दही तो दही ज्यादा खटा नहीं होना चाहिए नॉमली होना चाहिए इसके बाद मैं इसमें डालूँगी एक कप पानी यानि कि हमें रिशियो जो है वो चावल और पानी का वो दो कप चावल तो एक कप पानी ले दीजेगा तो बस फटा फटी से हमें ग्राइंड कर लेना पीस लेना तो हलका दरदरा ही पीसना एकदम फाइन पेश्ट नहीं बनाना है तो यह देखे मैं आपको चेक करके दिखा देती हूं एकदम दरदरा सा यह देखिए तो बस अब हमें किसे ट्रांसफर कर लेना में तो फटा फटी से ट्रांसफर कर लेते हैं इसके बाद मैं इसमें आड़ कर रही हूं चार से पांच शमच सूजी तो सूजी डालने से भी बाइंडिंग अच्छी आएगी जो पकेवे चावल होते ना उन्हें बाइंड करना बहुत ही जरूरी हो आपने बाइंडिंग नहीं आती है इसलिए हमने इस सूजी को और सूजी को भी साइड में रख देते हैं कलर लेते हैं उसमें में लैसन डाल रहे हूं चार से पांच कलिया लैसन लें दो हरे मिर्श डाल दे रही हूं साथ एक इंच अद्रक कर टोकुड़ा इन्हें अच्छे से क्रश कर लेंगे और एक क्रश कर लेते हैं और यह देखि सारी चीज़ा अच्छे से घ्राश हो गई हैं तो इसमें 1 टेबल स्पून भर के में डाल दे रही हूं साथ इसमें और और चीज़ा एट कर देंगी तो जैसे स्वात के अंसार मैंने नमक कर दिया है साथी में कर रही हैं साबु जीन और इसमें थोड़ा हींग डालना मैं भूल गहीं थी बहुत ही जरूरी है और इसे बीडाल के अच्छा से मिक्स कर लेंगे थोड़ा सा पानी डाल दिया ज्यादा नहीं एकदम थोड़ा सा और ना ही हमें बेकिंग पाउडर की जरूरत होती ना बेकिंग सोडा ना इनो कोछ और बस इसे रेस्ट करने के लिए जोड़ दिया था थोड़ी तेरकिली पांच मिनट यह इसके भी तरेल ही थी और देखने के बाद में इसे सारा का सारा बैटर इसमें ट्रे में इसके लिए फट सर्फेस एक्वल हो जाए हर जगे बराबर पहुंच जाए और साइट पे ही मैंने स्टीम होने के लिए स्टीमर रख दिया था यह देखिए पानी अच्छे से बॉइल हो गया है इसमें फटा फटा हम अपना बैटर डाल देते हैं यानि जो मोल्डे से में रख देते हैं और इ इसमें नाइब डालके कुछ भी डालके एक दम क्लीन आ रहा है न यानि की कोख हो गया है तो इसे निकाल लेते हैं और निकालने के बाद इसे थोड़ा ठंडा होने दीजिए गा एक दम तुरन तुरन नहीं पलट लीजएगा गरम-गरम बना उसे तूट जाएगा तो हलका ठंडा हो जाएगा तो इसके बाद इसे ट्रांसफर कर लीजएगा एक प्लेट में साइड इजिज हटा के और इसका जो बटर पेपर मैं उसे भी निकाल देती हूं तो यह देखिए और इसे फटाक से हम पलट लेते हैं और इसकी कटिंकल लेते हैं तो मैं इसे स्क्वाइर सेब में कुछ भी बोलिए तो इसे फटा-फट कटकल ले रही है तो मैं सेंटर से कटकरना सुरू कर रही हूं और यह देखिए तो मैं आपको चेक करके बता दें कितना सौब बना यह देखिए एक दम सौब सा बना हुआ है तो चलिए फटा-फट इसका तड़का रेडी कर बना जाएगा ना तो इसमें एक टेबल स्पून मस्टर्ड सीड यानि की सर्सों के दाने साथ ही एक टेबल स्पून सेशमे सीट यानि की सफेद तेल साथ ही में डालूंगी कुछ पांच से चैकरी लीप्स डाल देंगे और बस इन सारी चीजों को अच्छ से सौथे कल लें तो बस फटा फटी से एक मिनट के लिए सौटे कल दिया इसके बद भर के एक टेबलिस्पून मैंने में डाला सामर मसाला और इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं तो यह देखें सारी चीज अच्छे से मिक्स हो गई हैं तो फटा पटी से ट्रांसवर कर ले रही है तो यह देखें मैंने से हरी चतनी के साथ और टोमेटो केचप के साथ सर्फ किया बहुत ही टेस्टी लगता है आप लोगी से फटा फट बनाएए ट्राइ करिए अगर आपक